Dipa knitting channel में मैं आज आपको बहुत ही जल्दी और बहुत ही फास्ट बनने वाला एक पोटली बैग का डिजाइन लेकर आई हूँ। ये बैग आप सिर्फ दो घंटे का अंदर अंदर बना सकते हैं। बनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है। अब देखिए इसका फिनिशिंग और लुक मैं आपको दिखा रही हूँ। अब देखिए इसका ये साइड भाग में इस तरीके से आता है और ये बैग मैं छोटी साइज में बना रही हूँ। कोई बात नहीं, आप इसका साइज बढ़ा सकते हैं और घटा भी सकते हैं। बहुत ही सुंदर ये bag banane ka tarika मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, जिसकी वजह से आप आसानी से किसी भी साइज में आराम से बना सकते हैं। आइए देखते हैं ये सुंदर सा बैग किस तरीके से बनानी है। इसमें मैं आठ नंबर का सिलाई का यूज कर रही हूँ। अब देखिए इस तरीके से आपको फंदे डालना है। इसमें मैं छब्बीस फंदे डालती हूँ। ये आपको टू की मल्टीपल का हिसाब से फंदे डालना है। अब देखिए इसका ऊपर आपको बीनने हैं। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, देखिए इस तरीके से बिना बिना उतारना है। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना, धागा अपनी ओर और एक सीधी बिना, इस तरीके से आपको बीनने हैं। धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, एक फंदे सीधी बिनाई। देखिए इस तरीके से बनाइएगा। धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, एक फंदा सीधी बिनाई। धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, एक फंदा सीधी बिनाई। इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए आपको पूरी सिलाई बीनने हैं। ये फंदा बिना बिना, ये फंदा सीधी बिनाई। इसी बात को रिपीट करते हुए सारी सिलाई पूरी करेंगे। आप भी इसी तरीके से बनाइए, मैं भी इसी तरीके से बीनती हूँ। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनती हुए लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदा बिना बिना, एक फंदे सीधी बिनाई, धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, एक फंदा सीधी बिनाई। अब देखिए ये पूरी सिलाई पूरी कर चुकी हूँ मैं। रो वन सीधी साइड पूरी करने के बाद अब ये देखिए इसकी उल्टी साइड मतलब रंग साइड, रंग साइड से आपको फिर से बीनने हैं। अब देखिए ये फर्स्ट फंदा है, इसको आपको बिना बिना उतारना है। देखिए इस तरीके से। अब इधर दो फंदे हैं, इसको आपको दो फंदे एक साथ दो का एक बिनने है, धागा अपनी ओर लेते हुए। अब फिर देखिए धागा अपनी ओर, ये गांठ वाला बिना बिना उतारना है। देखिए इस तरीके से। और ये दो फंदे एक साथ हैं, इसको सीधी बिनाई बीनने हैं। इसी बात को रिपीट करेंगे। एक फंदा बिना बिना गांठ वाला और ये दो फंदे एक साथ दो का एक। अब इसी बात को रिपीट करनी है। एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक। इसी बात को रिपीट करते हुए पूरी सिलाई बीनने हैं। मैं भी इसी बात को रिपीट करते हुए पूरी सिलाई बीनती हूँ। आप भी इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बीनने हैं। अब देखिए धागा अपनी ओर, इसको बिना बिना, लास्ट में दो फंदे हैं, इसको भी आपको दो फंदे एक साथ दो का एक, इस तरीके से आपको बीनने हैं। अब देखिए दो सिलाई पूरी हो चुका है। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड तीसरी सिलाई मतलब तीसरी रो। अब देखिए ये गांठ वाला है, इसको बिना बिना उतारना है, फिर दो फंदे एक साथ है, इसको दो का एक, मतलब जो गांठ वाला है उसको आपको बिना बिना उतारना है इस तरीके से, और ये दो फंदे एक साथ है, इसको दो फंदे एक साथ दो का एक बिनने हैं। इसी बात को रिपीट करते हुए आपको दोनों साइड से बिनने हैं। एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, इसी बात को रिपीट करनी है दोनों साइड से। अब देखिए मैं इतनी बीन चुकी हूँ, दोनों साइड से हमारा एक ही डिजाइन आता है। अब इसका ऊपर मैं सेम उसी तरीके से बीनती हूँ जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। अब देखिए एक फंदा बिना बिना, अब देखिए ये दो फंदे हैं, दो फंदे आपको दो का एक बीनने हैं। देखिए इस तरीके से धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक। ये थोड़ी बीनने के बाद आपका पैटर्न नजर आता है। मतलब इसी बात को रिपीट करते हुए तीन चार सिलाई बीनने के बाद ये खूबसूरत पैटर्न आपको नजर आता है। देखिए इस तरीके से बहुत ही सुंदर है, आप बिनाई का किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। देखिए एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, इसी बात को रिपीट करते हुए आपको बीनने हैं। अब देखिए मैं लास्ट में आ रही हूँ, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, लास्ट में हमारा दो फंदे हैं, दो फंदे एक साथ दो का एक, इस तरीके से आपको बीनने हैं। देखिए बहुत ही सुंदर इसमें पैटर्न आ रहा है। देखिए ये आप जेंट्स लेडीज बेबी का किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। आपको कैसा लगा ये पैटर्न कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट पाने के लिए। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना उतारना है और फिर दो फंदे एक साथ दो का एक। देखिए धागा अपनी ओर, इसको बिना बिना दो फंदे दो का एक, इसी बात को आपको रिपीट करनी है दोनों साइड से। मैं अभी इसकी रंग साइड से बीन रही हूँ, इसी बात को रिपीट करते हुए बीननी है। दोनों साइड हमारा एक ही डिजाइन आता है। देखिए एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, धागा अपनी ओर, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, इसी बात को रिपीट करते हुए पूरी सिलाई बीनेंगे। मैं भी पूरी सिलाई बीनती हूँ इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, एक फंदा बिना बिना, दो फंदे दो का एक, एक फंदा बिना बिना और लास्ट में दो फंदे हैं, इसको आपको दो फंदे एक साथ दो का एक बीनने हैं। ये पैटर्न बहुत ही जल्दी बनता है और बहुत ही आसानी से बनाने का तरीका है। ये एक रो का बहुत ही सुंदर पैटर्न आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही सुंदर है और बहुत ही फ्लेक्सिबल है और आसानी से आप किसी भी साइज में बना सकते हैं। इस तरीके से आपको जितनी लंबाई आवश्यक है उतनी लंबाई बीन सकते हैं। और ये लंबाई पूरी होने के बाद मैं इसमें बंद करने के तरीके बता रही हूँ। ये दो फंदे एक साथ बीनने हैं, फिर धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे दो फंदे दो का एक, इस तरीके से आपको बीनने हैं पैटर्न पूरी होने के बाद। अब देखिए एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए आपको पूरी सिलाई बीनने हैं। गांठ वाला आपको उल्टी बिनाई बीनने है और दो फंदे एक साथ दो का एक बीनने है। इसी बात को रिपीट करेंगे।
एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे दो फंदे एक साथ दो का एक। मैं इसी बात को रिपीट करते हुए सारी सिलाई बीनती हूँ। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। दो फंदे दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे दो फंदे दो का एक, एक फंदा उल्टा बिनाई। इसी बात को रिपीट करते हुए बीनने हैं। दो फंदे हैं, इसको भी दो फंदे एक साथ बीनने हैं। अब देखिए मैं कितनी बीन रही हूँ, ये नाप कर दिखा रही हूँ। आर मैं दस इंच बीन रही हूँ। साइज का हिसाब से ये गड़बड़ करा सकते हैं।
अब देखिए इतनी बीनने के बाद इसका ऊपर का फंदे बंद करनी है। एक फंदा बिना बिना धागे पीछे सीधी फंदे सीधी बीनने हैं और पीछे का फंदा इसी का ऊपर से गिरानी है। फिर धागा अपनी ओर उल्टी फंदे उल्टी बिनाई बीनने हैं और पीछे का फंदा इसी का ऊपर से गिरानी है। देखिए मैं सारी इसी बात को रिपीट करते हुए फंदे बंद करती हूँ। अब देखिए ये पीछे का फंदा इसी का ऊपर से गिरानी है। फिर एक फंदा उल्टा बिनाई, पीछे का फंदा गिरानी है। इसी बात को रिपीट करते हुए आपको बीनने हैं। अब देखिए मैं इसी तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, पीछे वाले फंदे गिरानी है। लास्ट का सीधी है इसलिए सीधी बिनाई बीनने हैं और पीछे का फंदे गिरानी है। गिराने के बाद थोड़ी खींचना है। अब देखिए ये इस तरीके से आ रहा है। अब देखिए इतनी बीनने के बाद इस तरीके से पलटनी है बैक साइड की तरफ। अब देखिए इधर आपको बीनने, देखिए इस तरीके से कुरस लगानी है और फिर टाइट करनी है। और टाइट करने के बाद अब देखिए ये पीछे का चेन है, इसमें आपको इस तरीके से स्लिप स्टिच लगानी है। अब देखिए ये वाला चेन लेना है और पीछे का ये वाला चेन लेना है और फिर ये स्लिप स्टिच इसी तरीके से आपको सिलाई करनी है। इसमें सारी हम इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए स्लिप स्टिच लगाते हुए इसका जोड़ाई करेंगे। अब देखिए मैं इसी तरीके से जोड़ाई करते हुए आ रही हूँ। देखिए ये वाला चेन लेना है, पीछे का ये वाला इस तरीके से लेना है और फिर स्लिप स्टिच। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए आपको स्लिप स्टिच लगानी है और फिर लास्ट में एक चेन डालना है और ये धागा कट करनी है। और देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए ये धागा कट करने के बाद खींचना है आपको। देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से सिलाई करनी है ये हिस्से में। अब देखिए इस तरीके से सिलाई करने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत आता है। अब इसका ऊपर आपको फिर से बिनाई बीनने हैं कुरुसे से। अब देखिए इधर से आपको ये चेन में से धागा लगानी है और फिर एक चेन में एक बार स्लिप स्टिच बिनाई बीनने हैं। देखिए इस तरीके से फिर दूसरी चेन में बिनेंगे और फिर स्लिप स्टिच। इसी बात को रिपीट करते हुए आपको स्लिप स्टिच लगानी है। इस तरीके से आपको पूरी राउंड बीनने हैं। मैं भी इसी तरीके से बीन रही हूँ। अब देखिए ये हम इधर से शुरू कर रहे थे, ये लास्ट वाला चेन है, इसमें भी हम इसी तरीके से स्लिप स्टिच लगाएंगे। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए ये एक चेन डालना है और ये धागा कट करनी है। अब देखिए इसको खींचना है, सर्कल बनानी है, सर्कल के पीछे धागा लेकर जाना है और ये धागा खींचना है डोरी बनाने के लिए। ये स्लिप नट और स्लिप नट बनाने के बाद चेन डालना है। चेन इसमें पंचासी चेन डालेंगे, मतलब 85 चेन डालना है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए चेन डालती हूँ। 85 चेन डालने के बाद एक चेन आपको एक्स्ट्रा डालना है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए एक चेन छोड़कर दूसरी चेन से स्लिप स्टिच बिनाई बीनने हैं। देखिए इस तरीके से फिर दूसरी चेन में डालना है, फिर स्लिप स्टिच बिनाई। इसी बात को आपको रिपीट करनी है, मतलब सारी चेन में हम इसी बात को रिपीट करते हुए बिनेंगे। देखिए इस तरीके से लूप से बाहर निकालना है। मैं इसी बात को रिपीट करते हुए बीनती हूँ। अब देखिए मैं इतनी बीन चुकी हूँ, ये डोरी इस तरीके से आ रहा है। अब देखिए मैं इसका ऊपर भी बीन रही हूँ। चेन है, चेन से लूप निकालना है और लूप से बाहर निकालना है। इसी बात को रिपीट करते हुए आपको स्लिप स्टिच बिनाई बीनने हैं। अब देखिए ये गांठ है, इसमें भी हम इसी तरीके से बीनेंगे। देखिए लूप लेकर आना है और फिर इधर से बाहर निकालना है। अब देखिए ये दोनों धागा हम लग करेंगे इस तरीके से। अब देखिए ये धागा मैं कट कर रही हूँ। कट करने के बाद खींचना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए ये डोरी बन चुका है। ये डोरी आपको एक नीचे एक ऊपर बनाते हुए लगानी है। अब देखिए ये मैं डोरी लगा चुकी हूँ और डोरी लगाने के बाद इसका ऊपर का आपको खींचना है और ये डोरी आपसे आप निकल जाता है। और ये इस तरीके से बनाएंगे तो आप आसानी से खोल और लगा सकते हैं। देखिए इस तरीके से खोल सकते हैं।
अब देखिए ये बैग बनकर रेडी है। ये बैग आप किसी भी साइज में आराम से बना सकते हैं। अब देखिए ये बैग का साइड का हिस्सा भी मैं आपको दिखा रही हूँ। इधर साइड आपको डोरी का गांठ लगानी है, इधर साइड कुछ इस तरह का नजर आता है। आप भी जरूर ट्राई करिएगा। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करिए इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट पाने के लिए। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इसमें आप डोरी डाल सकते हैं। डोरी बनाने का तरीका फिर मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से सर्कल बनानी है, सर्कल पीछे का धागा आपको खींचना है।
और ये खींचने के बाद इसका ऊपर आपको चेन डालना है। इसमें मैं 130 चेन डालती हूँ। देखिए इस तरीके से चेन डालनी है। अब देखिए मैं इसमें चेन डाल चुकी हूँ। इतनी चेन डालने के बाद एक चेन एक्स्ट्रा डालना है। अब देखिए एक चेन छोड़कर दूसरी चेन से आपको स्लिप स्टिच बिनाई बिनने हैं। देखिए इस तरीके से फिर दूसरी चेन में डालना है, फिर उसी तरीके से स्लिप स्टिच बिनाई बिनने हैं। मैं इसी तरीके से ये डोरी बनाती हूँ। बच्चे आसानी से पहन सके इसलिए मैं ये डोरी बना रही हूँ। अगर आप बड़े के लिए बना रहे हैं तो ये डोरी का कोई भी ज़रूरत नहीं है। अब देखिए ये डोरी बन चुका है और ये ऊपर का हिस्सा मैं कट कर रही हूँ। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आता है ये डोरी। ये डोरी इस तरीके से साइड का हिस्से में सिलकर जोड़ाई करनी है। अब देखिए दूसरी में सिलाई करने के बाद इस तरफ भी मैं जोड़ाई कर रही हूँ। ये धागा का गांठ लगा रही हूँ मैं इस साइड, इसी का ऊपर साइड में आपको सिलकर जोड़ाई करनी है। अब देखिए इसमें मैं डोरी लगा चुकी हूँ।